नमस्कार तो Himachal Pradesh public service commission के द्वारा 16 फरवरी 2021 को एक प्रेस नोट जारी किया गया है। इस प्रेस नोट में क्या कहा गया है ये इस वीडियो में देखेंगे और ये प्रेस नोट जो है आपको हम टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा देंगे। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। प्रेस नोट में कहा गया है, Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो है वो एच एस यानी कि Himachal Pradesh Administrative Services का जो मेन्स एग्ज़ाम हुआ था उसका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया गया है। इसमें क्या क्या हुआ था, मतलब कितने बच्चे क्वालिफाई हुए थे, कितनों ने एग्ज़ाम दिया था, वो सब जानेंगे। तो 546 कैंडिडेट जो था वो ये क्वालिफाइड डिक्लेयर किए गए थे जब प्रीलिम्स हुआ था उसके बाद। अब प्रीलिम्स के बाद पाँच सौ छियालीस बच्चे जो था वो क्वालिफाई किए गए थे, इनमें से 440 बच्चों ने जो था वो मेंस का एग्जामिनेशन दिया। ये एग्जामिनेशन जो था ये एक दिसंबर 2020 से लेकर 7 दिसंबर 2020 के बीच हुआ था। अभी यहाँ पर जब मेंस का रिजल्ट रिजल्ट जो है वो निकाला गया है तो 50 कैंडिडेट जो है यहाँ पर क्वालिफाई किए गए हैं। इनके इंटरव्यू के लिए जिन लोगों को बुलाया जाएगा वो 50 लोग ये होंगे, उनके रोल नंबर भी इस तरह से यहाँ पर दिए गए हैं। अब ये 50 लोग तो होंगे ही, इसके अलावा इसके अलावा देखो कैंडिडेट जो अभी मेंस से यहाँ के लिए निकाले गए हैं जिनका इंटरव्यू होगा इन 50 लोगों का, इनका इंटरव्यू जो है वो 3 मार्च 2021 से लेकर 10 मार्च 2021 के बीच में होगा। होगा कहाँ पर? वहीं पर, जैसे Himachal Pradesh public service commission Nigam Vihar में ही होगा, एज यूजुअल यहीं पर होता है। तो यहाँ पर जो है ये इनका होगा। अब पर्सनैलिटी कॉल लेटर जो है इन लोगों को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। जिनका भी एलिजिबल हुआ है वो यहाँ पर देख लेंगे कि उनको क्या क्या करना है, जो भी यहाँ पर लिखा है। तो ये था मेंस के रिगार्डिंग। अब जिन कैंडिडेट्स को जो है वो एक मार्च 2021 एक मार्च 2021 तक पर्सनैलिटी टेस्ट कॉल लेटर नहीं मिलता है, उन लोगों को क्या करना है, उन लोगों को Himachal Pradesh public service commission में कांटेक्ट करना है in the working hours ten to five P M, ten A M to five P M. तो ये सब यहाँ पर कहा गया है एच पी एस के रिगार्डिंग। ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है ये प्रेस नोट के बारे में ये मैंने आपको बता दी। तो I hope कि थोड़ा सा आपको यहाँ से पता चला होगा। Thank you, thank you very much.